बंदर और मगरमच्छ। बहुत पहले नर्मदा नदी के तट पर एक जामुन का पेड़ हुआ करता था। बद्री नाम का एक बंदर उस पेड़ पर लगे जामुन खाता और आराम से रहता। उसी नदी में बद्री का दोस्त मंगू नाम का मगर भी अपने परिवार के साथ रहता था। बद्री अपने दोस्त को हर रोज जामुन खिलाता। ऐसे में एक दिन बद्री ने कहा,
हर रोज केवल हम दोनों ही खाते हैं। आज कुछ जामुन भाभी के लिए भी ले जाओ।
ठीक है दोस्त।
वाह, बहुत मीठे हैं, कहाँ से लाए?
मेरा दोस्त बद्री और मैं हर रोज इन्हें खाते हैं। आज तुम्हारे लिए लाया हूँ।
वाह, अगर ये जामुन इतने मीठे हैं तो उस बंदर का कलेजा कितना मीठा होगा जो इसे खाता है। एक दिन ये सोचकर मंगू की बीवी शालू रोते हुए अपने पति से कहती है, <laughs> मैं बीमार हूँ। बंदर का कलेजा खाना ही इस बीमारी का इलाज है। आप तुरंत ही अपने दोस्त बद्री का कलेजा ले आओ।
बद्री मेरा प्यारा दोस्त है, मैं उसका कलेजा नहीं ला सकता।
आप मुझसे प्यार नहीं करते, इसलिए नहीं लाना चाहते हैं।
मत रो, उसे कुछ ना कुछ कहकर ले आता हूँ। दोस्त, आज तुम्हें मेरे साथ मेरे घर दावत पर आना होगा।
मुझे तैरना नहीं आता, मैं कैसे आऊँ?
तो क्या हुआ? अपनी पीठ पर तुम्हें बिठाकर ध्यान से ले जाऊँगा।
ठीक है, फिर आता हूँ। चलो, चलो चलो दोस्त।
माफ करना दोस्त, तुम्हारी भाभी बहुत बीमार है। वैद्यों ने कहा है कि बंदर का कलेजा ही इसका इलाज है।
पहले क्यों नहीं बताया? मैंने अपना कलेजा वहाँ उस पेड़ पर रखा है ताकि वो कहीं गीला ना हो जाए। चलो वापस लौटकर ले आते हैं।
ठीक है, वापस लौटते हैं।
वापस लौटते ही बद्री ने मंगू से कहा,
मैं नहीं जानता था कि तुम ऐसे धोखेबाज हो। दोबारा ऐसी गलती मत करना।